पेदा हुआ पला बड़ा हटेली इलाके में, यहां सबको करनी थी पटेली हरनाके पे, सबसे हटकर, सबसे कटर, मुह खुला तो सरपर फटर, सबसे खतरनाक, बंबेश सतर, बंबेश सतर, यह मेरे अरिये का पिंकोड है, 400-070-7070, तो जब भी मैं उसे पुछता है कि where you live, where you stay, तो मैं उनको जवाब देता हूँ, कुरला, तो कुरला का नाम सुनके पब्लीक थोड़ा, या तो उनके यकीन ही होता है, या तो वो तोड़ा समझ जाते हैं कि भाई, सब एक जैसे नहीं है, हर बस्ती में, हर सेटलमेंट में अलग-अलग किसम के लोग रहते हैं, तो हमारे लाके में भी अलग-अलग किसम के लोग रहते हैं, लोग यहां पे अलग-अलग शौक पाले, कोई लाले, क्रिकेट में कुप शॉट माले, कोई साले, फोकट में ही न तो यह अलग-अलग चॉल्स में कई ना कई जो लोग रहते हैं वो जादतर देश बढ़ के अलग-अलग कुनि पूनि से आते हैं गाउ से, शेहर से और काम की दलाश में बंबई आते और वो जादतर लोवर जाद से बैखग्राउंड से रहते हैं और उन्हें यहाँ पर आने के बाद बिल्दिंगों का रेंट जाता होने के बज़े से या और घी कारूम के बज़े से वो गल्यों में रहने लगते हैं इसने में बताए कि अलग-अलग प्रकार के लोग रहते हैं तीचर बने मुंसिबल स्कूलों में और उसके बाद एजुकेशनल इंस्पेक्टर बने और उन्हें जौ वाइफ थी दिया मेरी ग्रैंड मा उन्होंने भी आइज आच्ची लिए उ उन्हें वह वह भी टीचर बनी मुंसिबल पीड़ा उन्हें तो वो काफी स्ट्रॉंग मु के उनका अकिला लड़का मैं तो शौडब बिल्डा है और डैट ने जादा पढ़ा ही नहीं की तो दुबई चले गए मैनत मजदूरिया उन्होंने टेंथ पास किया था उसके बाद कुछ जॉब करने बाद वह वहां चले गए वहां एक लैब में काम करते हैं वह मस्टिबल गरवालों की नजरों में साला मैं बहुत सीधा साधा वागलियों में भाईयों की लूंगी को खीच के भागों में बाजों में कुडियों के पीछे स्कूल में बनने को कूल गरूं में हरकते रिसस में कश्म कश्म चश्म फूटे जूते मूपे जो भी उचे सूर में बोले उसका सर फटे, नहीं मैं इतना ही वोलेंट नी था, लेकिन तोड़ा मस्ती को और था, तोड़ा अलग-अलग लोगों के साथ रहता था, कभी अच्छे लड़के, बुड़े लड़के, छोटे लड़के, बड़े लड़के, अलग-अलग हैंगाउट्स था, और कभी मैं अनल और आवादा मतलब मैं क्यूरियस था चीजों के बारे में हो, और बहुत अडवेंचर था, लेकिन एक तिन अडवेंचर तोड़ा जादा हो गया, मैं पुलिस्टिशन में एंड़प किया, वहां से कॉल जाता है घर पे, और बोलते कि तुम्हारा बेटा मेरी मॉमफुल घ तुम्हारा पुत्र कारण उसके मित्र कांड कर रहे थे, वारंट लिक के पत्र बेज हूँ, या तुम भेजते हो, पत्ते लेके याँपर किसको, पुलिस्टिशन में पत्तिशन मतलब रद है, फोन रखके टक पटक के, मुझ पजब के ठोले बोले, देते फटके, ऐसे कैस दिनके मामा ले लो पैसे, फुपा लेके आत ही, हूंगे पैसे हात में, मैं तो बसता साथ में, मुझ को क्या पता था के, शोट ऐसा होने वाला, रूती खाता दोनी वाला, छोटी चूके, जाने दोना नहीं दिया, तो आज साला, मैं तो बहुत रोने वाला, धर पे जाके ह उने वाला है तमाशा, मैं तमाशा आने वाला, तुमको क्या, तुमको क्या, तुमकी देरे-देरे मेरे घर पर पता चलने लगे मेरे कांट के बारे में, कि मैं ऐसा भी कर रहा हूं, ऐसा भी कर रहा हूं, और फिर मेरे घरवालों को ऐसा लादा कि इसका माहुल बदलना में निकला तो वो काफी हेल्प भी कर रहा है मैं को अभी अगले फेस में स्ट्रॉंग एक स्ट्रॉंगनेस वन्दब चीजों को मजबूत बनाया है और इस शहर में खासकर इस इस इलाकों में हमें मजबूत बनके रहना ज़रूरी है से बनड़त सेयँ के खिएग क्योंकी यहां ठीन वर्णगनाय में आए पक्र हैसासरे लोगत ब्रूके मूपे त्रॉर Merci B मतलब वो तोड़े वाइलेंस रहते हैं मतलब वाइलेंस रहते हैं कि क्या है भूली यहाँ फुल्पटेली कि एड़केशन गाप के वज़े से भी और पूर एंड डेंजरस नेबर होड यहाँ पर जितने भी तो गवर्मेंट ना ध्यान तो है चीजों पर पढ़ाई करा है ज लेकिन जादा अच्छे से उनका ध्यान रहना चीए कि इन बच्चों की साथ क्या है और स्कूले है लेकिन स्कूलों तक उनको बच्चों को लाना भी एक चैलेंज है कि वो कैसे वहां तक पहुचाया जाए क्योंकि पैरेंस भी जादा तर उतने एड़केट नहीं है और उन जिदकी जीने का नज़रीया ही कुछ और गली में मıtलब पपलिक नको डिफो को उनको दिखाने वाला कोई कि उनको उनकी वर्त बताना किए वह भी इं सान ने उनके पास भी वह भी कुछ कर सकते हैं उनको मतलब उसके लिए कुछ कदम उताने चाहिए कुछwater क्याने सब में रहनिया के गली का रिबाज है कल्चर है और कभी आओ तुम लोग गली में है तुम लोगी सेरगर आता हूं देखो तो इधर मेरे गली में है घर छोटे छोटे लेकिन जरा देखो दिल में है जगा बेशुमार देपुकार कभी भी गली से मदद देने को तियार गली भी चलेंगे लेकिन फरे भी करेंगे नहीं चले भी तह लेंगे लेकिन पटे लिन केगे नहीं जहां भी चलेंगे मोले हटिला जुकेगा नहीं और क्यूं किंचे अप्षिली आ है मैरी कली का तरीका सली का सिहकेला है पिर म्युजिक का मुझे बश्मान से शाक था कि घर पे मैं मुझे सुनता था जब जब भी कवालिया गजल्स वगेरा फिर बाहर बॉलीफूट वगेरा सुनता था मेरे डाड ने एक वॉक्मेर लाके दिये थे मुझे तो मैं कैसे वगेरा के लिए मुझे साधा पैसे नहीं देते थे थे थोड़े मोडे गिंती गई तो मैं स्टेशन रोड पे जाता था वहां पे थेले पे ऐसे कैसे रगे वे और अनलब मुझे है कि मैंने ऐसे कैसे धापा हूं ना मतलब चत्तराई से कैसे कि जो में को चाहिए वह एक दिन पहले आके रिसर्च किया कि पॉन सी किदर रखी है में को पॉन सी चाहिए तो उसके बाद वह अपना जैन होते रहे तो पुब्ली को एड़ा बनाए कि भाई वह ली बताओ नहीं ली इंतर जैन में तो ऐसे लिए में गली में ले आगा पटीली करने का कि बाई मेरे पास गाना है लो तुम्हार उसके फोन होन कुछ नहीं था तो उसमें सुनने का म्यूजिक के लिए उनका एड़े चाले करने का म्यूजिक से बहुत लगाओ फिर दीरे-दीरे मैं हां मेरे जो ग्रैंट फादर थे उन्होंने मेरा एडमिशन अब जादतर लोग घर से उर्दू मेडियम में पढ़े वे और जादतर आर्ट्स लिट्रेचर वाली पबलिक तो उन्होंने बच्पन में लड़ाई जगाई करे मतलब मेरा एडमिशन सब्रदस्ति कॉर्मेंट स मेरा पहला वास्ताबड़ा गली में बजने वाले नुजए सेट में जहां है फुल हाइप सौंग बच्ते थे फंक्शन अगरा मेंगे पापी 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 चूलो बचूलो बच्णू बच्णू कुछ संवाई में ने नी आ पाप सुनपल का टेंपरेचर ये हो वह सुना गाने और पर उसको में को मजा आता था कि लोग कुछ बोल रहे हैं और उनकी लेरिक्स को अगेरा थोड़ा रिलेट नी मतलब कहिया गहीं थोड़ा इंड्रिस्टिक लगता था मुझे तो मैं वो चीजे जाके साइबर कैफे में फुल मतलब पैशन के साथ डाउनलो सुनते भी आता था तो धिरे धिरे मेरे लाइफ में हिपआप आने लागाता और मैं उनके ऐसा इमिटेट करता था उनकी चीजों को रंग भी रंगी कपड़े बड़े जूते फुल स्वाइड में ऐसा गूमने का पब्लिक में वो क्रेजी बोल ले या यह लड़गा पाग उस वक तक हम काफी वनभी दे मतलब इमिटेट करते थे तो लिगिन उसमें से एक तो बंदे बहुत जहीन बहुत अच्छे दोस्त हम मिलके हमारी फटा-फट बॉर्णी हुई क्यों कि वो भी हिपॉप में इंट्रेस्टे थे थोड़ा बट और मैंने जसे बताया कि मैं वहां रैप कर रहे हैं मतलब अपनी भडास निकाल रहे हैं लेक्चर में किसी ने कुछ बोला घर पे किसी ने कुछ बोला तो फ्रीश्टाइल रैप करते थे एक बंदा बीड बॉक्सिं करता था हम राइंस में अपनी चीजों को बोलते थे फिर वह उमने करना शुरू किय जो यह Western culture है जो जिसवजी से इसको इजात किया गया था historical अगर दिखा जाए तो जो वहां के रैपर्स थे उन्होंने जिस बारे में बात की तो मैंने सब गहराही में गया तो मुझे पता चला कि वह काफी कुछ मैं रिलेट कर सकता हूं उन्होंने लाइफ के बारे में बोल गर पे इदर उदर लोग में को पागल बुला रहे हैं मतलब बहुत सारी चीज़े मेरे दिमांग में चल रही थी और मुझे कोई ऐसा वो नहीं दिख रहा था कि मैं कैसे निकल सकूँ इस ची मतलब कहां जाओं तो मुझे बहुत गुस्सा आया हुदा मैंने मैं आया घर प इसी वह लिखके कंप्लीट हुआ मैंने उसको बराबर लिखके बद छोड़ा तो मुझे ऐसा लागा कि बहुत अच्छा मैसूस हुआ कि बहुत सारी चीज़े मैंने निकाल दी और उसको निकालने के बाद पर बैर मैंने सुचा कि अब इसको लोगों सामने कैसे लाओं और है मेरे पास कोई रिसोर्स नहीं उस अनलब आज से तीन-चार साल पहने की बाद कोई कोई कॉंटाइक्स नहीं म्यूजिक में ना इदर ना उदर मेरी कौन हेल्प करता है मैंने सुचा यह सारी चीज़ अपने को खुद बखुद करने पड़े ही और चीज़े होने लगी है सब कुछ फिक्स्ट है क्योंकि वहां से मैंने दुसरे दिन इसको आइपेड में रिकॉर्ड किया मेरे पास आइपेड था डैड ने एक आइपेड लाया था अभी माइपुक पे काम रखता हू लेकिन उस वक्त आइपेड लेकर मैंने उस पे जुगाड बहुत खंधरी तो मैंने चाही की छंडी को इस्तपाल गया एर फिल्टर के लिए और ऐसे यह तो एक छोटी मोटी मिसाल है मैंने बहुत सारे जुगाड करकर उसको फाइनली प्रिजेंटेबल चीज बनाया के मुझे थोड़ी ब़त फ्रेमिंग आती थी थी फोड़ी ब़त फ्रेमिंग आ बालीबुट से काणते थे कि एक फागल लड़का है तो उन लोग में फटा-फँट та तेगी थे किया रहे हो ऐसे फागल लड़कीया वीजियो dijeasiasiasiomo बैठ वीड़ी करें और उन लोग असंड़ सबने आतना और घ़한테 पर फालीज में स्कूल में इंटर्नेट पर और देज कि मुझे दो-तीन मेने बाद ही बॉलिफुट से कॉलाया कि एक गाना करना है जिसके विडियो में रणवीर सिंग तुम्हारा गाने को लिप सिंग करेगा उसमें विधाब बच्च रक्षे कुमारे और गरेश अचारिया रिट्टी क्रोश्र मिली एड भागे हो ला है क्या हो तो मैंने वो ड्रैग किया तो मैंने ऐसी चंद काम और गे फिर उसके बाद मेजर म्यूजिक लेबल्स हमारे में इंट्रेश्टेट थे मैंने चंद रैपर्स के साब को रापरेशन किया शहर के और फिर एक देशी हिपॉप में अंडरग्राउंड सीन में नही हवा चली के म करना है हिंदी में करना है में रैप ऐसा करना है तो यह सारी चीज होने के बावचुत मेरे घरवाले नाराज है मुझसे के मत कर यह कि उनके दीमाद में एक इमेज सेट है हिप-आप की एक रैपर की वो जैसा है टीवी पे देखते है के हाफ निकेड वुमिन है और बॉटल में कराा हिए तो और चीजों से मुझे बहुत बंाक रना कर रहरे है सारी लोग अगेज़् उनके रretenकर films यृन zab DVD मेरे खाने सारे लोग मिलके रिलेफ्म कि एक जैनके मैंको क्स लिए कर रहा हुए मेरा मकसत क्या है बिग-अपिक्ष लोग मेAg मamento 없이 करते है तो वो नाराज क में बहुत कोशिश करूँ हुआ उनको सम्नाने कोशिश करूँ हुआ तो मैं दुबऑी किया हुआ है जहां मेरे डैट काम करते हैं तो मैं गया वैकेशन के लिए और उनसे मिलने के लिए उनसे मिला मुझे काफी अच्छा लगा कि मैं खुद के पैसों से महां तक पहुचा है उनसे मिलने के लिए और फिर मैंने देगा कि उनके लैप अगेरा में जाके विजिट किया तो मुझे बहुत ऐसा रियलाइज हुआ के यह बंदा मतलब दो डिकेट से जादा अपने लिए इतनी महनत कर रहा है तो मैं चाहता कि मैं चाहता कि मैं नहीं पर ऐसा सोच लिया कि इनको वापस कैसे भी बुलाने गए अपने घर पे अपने पुरी फैमली से दूर इतने दू है मुझे कुछ और करना नहीं मुझे आर्टिस्टी बनना है और मैंने डिसाइड चाल लिया है तो अब देखते हैं क्या होता है क्योंकि हिपप ऐसा आट फॉर्म है जिससे काफी कुछ किया जा सकता है खासकर हमारे देश में जहां लोगों के जहन बंद है जहां हमें आज आजादू में आजादू में रस्तों पे चलने पलने वालों की आवाजू में आजादू में आजादू में प्रस्ट करने में हकिकत बिल्कुल बिंदा सुमें आजादू में आजादू में आजादू में फिक्रम निकला काट पे रस्तों पे क्यों भाए उचाई या चुन है और हिपोफ से काफी कुछ रेवल्यूशन आया जा सकता है जैसे वहां यूएस में आया है तरीके से लेकिन यहां के हलात अलगे यहां की चीज़े अलगे हमें उस कल्चर वो कॉपीड ही करना है हमें इसको अपने तरीके से अपने दंग से करना है और काफी हद तक मुजिक किया जा सकता है आजादू में आफत हुँए साहस हुए जाबा जूए चोरों पर लफंगों पर हर दुश्मनों पर खातक हुए बेबसों की लाचारों की कमजोरों की ताकत हुए दरिया दिली ये सागर डूंडे लफ्ज ये भूंदे बादल हुए जाजा तूने इमामा ह हुए अंदाज हुए एशास हुए नाचना जाने आगन तेड़ा रैस तेरे आनंद लूंए सोचता तार तूने बन कर दूमें फिर से ले सोच बेटा पादल हुए धंसे जबातरे साथ रखुमें जब शाणा मुरा तो फिर लाफ़ा दूमें बिन कोई संकेत मातरा हुए यह को अमाँ जुम्गे वह थाहां प्रादी हुँ मैं कैद में होने के लायक हुए थाइक निए थाईक यू तो मैं प्रूमच्छ पुस्थ